अच्छा, आज की जो हमारी क्लास है वो है DT के ऊपर, direct tax के ऊपर। तो अपनी क्लास स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा मैं एक CS EXECUTIVE का आपको व्यू बता देती हूँ। जो तुम्हारा CS EXECUTIVE का exams है, इसमें तुम्हारे 8 subjects हैं, ठीक है।
Yes ma'am.
एक तुम्हारा फर्स्ट मॉड्यूल है और सेकंड तुम सेकंड मॉड्यूल है। फर्स्ट मॉड्यूल में भी तुम्हारे 4 सब्जेक्ट्स हैं और सेकंड मॉड्यूल में भी तुम्हारे 4 सब्जेक्ट्स हैं। अभी जैसे आप आ, कुछ स्टूडेंट्स का मोटिव ये होता है कि हम फर्स्ट मॉड्यूल, जैसे अभी फेब्रवरी है, फेब्रवरी को मैं मानूँगी अभी सेवनटीन फेब्रवरी है, तो सेवनटीन फेब्रवरी में भी यदि अभी तुम फर्स्ट मॉड्यूल की प्रिपरेशन करो तो तुम जून के लिए प्रिपेयर्ड हो जाओगे। अपनी तुम्हारी सोच है, माने वैसे जून के लिए तैयार हो जाओगे। इसमें मैं क्या करूँगी, तुम्हें कुछ तो एक तो रिकॉर्डिंग लेक्चर दूँगी। रिकॉर्डिंग लेक्चर्स का अनलिमिटेड व्यूज होगा। अनलिमिटेड व्यूज का मतलब है जैसे आप किसी भी टाइम देख सकते हो, सुबह दोपहर शाम, और अनलिमिटेड टाइम्स देख सकते हो। मान लिया तुमने देखा, दोबारा भी देख सकते हो, कोई ऐसा वो नहीं है कि, कि एक ही बार देखा तो वो लेक्चर खत्म हो जाएगा। अनलिमिटेड टाइम्स तुम उसको व्यू कर सकते हो। अच्छा, इसके अलावा मान लिया जो जो भी तुम्हारे डाउट्स वगैरह होंगे, या जैसे प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स हैं जहाँ पर बहुत से स्टूडेंट्स को क्वेश्चन सोल्व करने में प्रॉब्लम होती है, तो उसके लिए हम लाइव सेशन रखेंगे, ठीक है। अच्छा, इसमें तुम्हें नोट्स भी मिलेंगे। नोट्स के साथ साथ में शॉर्ट नोट्स, कई बार क्या होता है कि exams में रिवीजन चाहिए होती है, exams के टाइम पे लगता है कि अब मॉड्यूल से हम हमसे नहीं हो पा रहा है, तो उसके उस टाइम के लिए तुम्हें शॉर्ट नोट्स, रिवीजन नोट्स होंगे जो कि तुम्हारा पूरा एक ग्रिप बना देंगे। साथ ही में तुम्हारी टेस्ट सीरीज भी होगी, टेस्ट भी होगा। तो अभी जैसे हमारा जो मोटिव होगा, जैसे फर्स्ट मॉड्यूल तुम्हें जून में देना है, तो that means कि जून का जून में जो exams होगा वो फर्स्ट जून की डेट से ही exams होगा। तो हमें क्या करना होगा, मई का जो मंथ है, मई का मंथ सिर्फ टेस्ट के लिए रखना है। अप्रैल यानी थर्टी अप्रैल तक हमें अपना पूरा सिलेबस कंप्लीट करना है। मंथ्स कितने बचे? फेब्रवरी, फेब्रवरी का हाफ मंथ्स जा चुका है, February, March and April, three months है। थ्री मंथ्स में हमें पूरा का पूरा अपना ये चार सब्जेक्ट्स कवर करने हैं। इसमें क्या करना है आपको, रिकॉर्डिंग लेक्चर भी देखना है, लाइव सेशन भी लेना है, और मई का मंथ वहाँ जो मई का मंथ होगा वो सिर्फ हमारा रिवीजन और टेस्ट के लिए होगा। मान लिया आप कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं कि उन्हें लग रहा है कि नहीं हम फर्स्ट जो मॉड्यूल है वो जून में ना देके दिसंबर में ही देंगे, डायरेक्ट दिसंबर में ही देंगे, ठीक है। तो लेकिन मैं उनको भी ये प्रेफर करूँगी, मान लिया तुम्हारा मोटिव है चलो फर्स्ट मॉड्यूल दिसंबर में देने का और उसके बाद आप सेकंड मॉड्यूल नेक्स्ट जून में देना चाहते हो, ट्राई करो कि फर्स्ट मॉड्यूल अभी जून तक तैयार करने के लिए। प्रिपरेशन हो जाए तो वेल एंड गुड, और नहीं हो पाए फिर दिसंबर में देना, लेकिन अपना मोटिव रखो जून में ही कंप्लीट करने का। बाय बाय the way वैसे कोई बात नहीं, मैं फोर्स नहीं करूंगी, जब आपका मन करे जून का में देना है जून में दो, नहीं तो दिसंबर में दो। अच्छा, अभी जैसे मैंने कहा कि फर्स्ट मॉड्यूल में आपके फोर सब्जेक्ट्स हैं। एक सब्जेक्ट है आपका जे आई जे एल का, दूसरा है कंपनी लॉ का, और एक और सब्जेक्ट है आपका TAX लॉ का, और एक और सब्जेक्ट है तुम्हारा एसबीसी का। अब इसमें होता है क्या, जे आई जे एल में तुम्हारा लॉ सब्जेक्ट्स है, यानी जैसे हम एडवोकेट की बात करें, जस्ट लाइक जो एडवोकेट्स होते हैं, यानी कोर्ट में रिलेटेड जितने भी सिविल प्रोसीजर कोड है या क्रिमिनल प्रोसीजर कोड है, और तुम्हारा लॉ से रिलेटेड वहां पर तुम्हें स्टडी करनी होती है जे आई जे एल में। कंपनी लॉ में जो होता है वो कंपनी लॉ से रिलेटेड होगा, यानी कंपनी का कंपनी पर क्या क्या रूल्स और प्रोविजन एप्लीकेबल है। दोनों ही सब्जेक्ट्स ये थ्योरी के पेपर हैं, जे आई जे एल भी और कंपनी लॉ भी, ये भी तुम्हारा थ्योरी का सब्जेक्ट्स है। एसबीसी एसबीसी जो होता है कि तुम्हारा कंपनी से रिलेटेड है, यानी कंपनी का इनकॉर्पोरेशन, इनकॉर्पोरेशन यदि वर्ड नहीं पता है, कंपनी का मतलब कंपनी बनती कैसे है और बनने के बाद में उसका वाइंड अप, यानी कोई कंपनी यदि इंसॉल्वेंट हो जाती है, नहीं वो प्रॉफिट में जा रही है, लॉस में जा रही है, तो उसके वाइंड अप तक की सारी प्रोसीजर हम इसमें पढ़ेंगे एसबीसी में। ये भी तुम्हारा थ्योरी का ही सब्जेक्ट्स है, ठीक है। एसबीसी भी थ्योरी का सब्जेक्ट है। अब बात आती है TAX लॉ की। यहाँ जनरली जितने भी सीएस के स्टूडेंट्स हैं, TAX लॉ एक प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है। आ, बहुत सारे स्टूडेंट्स इसी सब्जेक्ट में थोड़ा सा डिफिकल्टी फेस करते हैं क्योंकि प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स है। और TAX में भी यहाँ पर दो और हो जाते हैं, एक तो होता है तुम्हारा DIRECT TAX, ठीक है, DIRECT TAX, और दूसरा होता है तुम्हारा यहाँ पर GST. GST अब प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स है तो थोड़ा सा यहाँ आ, मेरा मैंने जितना अभी तक देखा है बहुत सारे स्टूडेंट्स को जो सीए कर रहे होते हैं जनरली उनके लिए यहाँ पर वो अच्छा उनको फील होता है, लेकिन सीएस के स्टूडेंट्स इसमें डिफिकल्टी फेस करते हैं। तो हमारी जो मेरी जो लाइव क्लासेस ज़्यादा जो चलेंगी वो इसी TAX में चलेंगी। वैसे मैं आपको डरा रही नहीं डरा नहीं रही हूँ कि ये थोड़ा सा डिफिकल्ट है, लेकिन आ, बहुत से स्टूडेंट्स सीएस का कोर्स इसीलिए ऑप्ट करते हैं कि थ्योरी के है इसमें पेपर, तो हम इस इसलिए ऑप्ट करते हैं। तो वहाँ वो वाले स्टूडेंट जिनका प्रैक्टिकल वीक है तो वो इस सब्जेक्ट में डिफिकल्टी फील करते हैं। स्टडी मटेरियल अभी तुम्हें आईसीएसआई की तरफ से भी मिल जाएंगे।
तुम्हें देखना क्या है, जो तुम्हारा स्टडी मटेरियल है उसका फर्स्ट पेज देखना, ठीक है। फर्स्ट पेज पर क्या होता है कि, एक मिनट मैं अभी लिख देती हूँ यहाँ पे फर्स्ट पेज। मान लिया सपोज करो तुम जून में exams दे रहे हो, जून में, इसी जून 2022 में exams दे रहे हो। आ, होता है क्या है बेटा, exams जितना भी ये लॉ का सब्जेक्ट्स होते हैं, जैसे कि मैंने अभी बात करी है, मतलब थ्योरी के ही हैं, जिसमें कंपनी लॉ है, जे आई जे एल है और एस बी सी है, थ्योरी के सब्जेक्ट्स हैं, लगता है कि थ्योरी के हम बहुत ईजिली होता है। इनमें क्या होता है कि कई बार नोटिफिकेशंस वगैरह आते हैं गवर्नमेंट की तरफ से, तो वो सारे नोटिफिकेशन तुम्हारे exams के लिए एप्लीकेबल होते हैं। अब नोटिफिकेशन तो आते रहते हैं, अब कितने नोटिफिकेशन हमारे exams के लिए एप्लीकेबल होंगे? क्वेश्चन होता है कि क्या हम जब फर्स्ट जून 2022 में exams देने जाएंगे, मन में आएगा तुम्हारे कि मैम तो फिर क्या उससे पहले दिन भी यदि गवर्नमेंट का कोई नोटिफिकेशन आया, थर्टी फर्स्ट मई 2022 में भी कोई नोटिफिकेशन आया, क्या वो भी हमारे exams के लिए एप्लीकेबल होगा या 15 डेज पहले, क्योंकि गवर्नमेंट के नोटिफिकेशन तो आते रहते हैं, आज आया कल भी आया, ठीक है, तो क्या वो सारे एप्लीकेबल होगा? तो आंसर will be no. यदि तुम्हारा जून में exams है तो जून से six months before time period लो, यानी जून से छह महीने पहले यदि मैं बात करती हूँ तो दिसंबर 2021, थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2021 तक जितने भी गवर्नमेंट के नोटिफिकेशंस आए हैं या सर्कुलर्स आए हैं वो सब आपके exams के लिए एप्लीकेबल होंगे। यदि थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2021 के बाद जो भी नोटिफिकेशन आए या जो भी लॉ में चेंज आया वो आपके इन जून exams के लिए एप्लीकेबल नहीं होगा। तो आपका जो भी स्टडी मटेरियल जो भी आईसीएसआई की तरफ से तुम्हें जो भी मिलता है, तो सबसे पहले तो फर्स्ट पेज पर वो देख लेना कि वो स्टडी मटेरियल अपडेटेड होना चाहिए, यानी उसमें थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2020 तक का सा, का प्रिंट होना चाहिए दिसंबर के बाद का, जिससे कि सारे नोटिफिकेशन वो दिसंबर तक एप्लीकेबल हो। यदि वो उससे पहले की डेट का हो, ऑब्वियसली I think जो आईसीएसआई से मिलता है स्टडी मटेरियल वो थोड़ा सा टाइम पहले का ही मिलता है। जितने भी अभी तक मैंने स्टूडेंट्स को पढ़ाया, जिनका भी न्यू रजिस्ट्रेशन हुआ है, तो उनको जैसे तुम्हारा जून में आप exams लोगे या तुमने रजिस्ट्रेशन कराया तो अगस्त, I think अगस्त 2021 तक का मटेरियल तुम्हें मिलेगा उस डेट का प्रिंट, ठीक है। मैंने ये कभी स्टडी मटेरियल ही ओपन किया है। यहाँ पर फर्स्ट पेज का मतलब है मैं जो ये वाला फर्स्ट पेज, आ, ये वाला फर्स्ट पेज मैं ओपन कर लेती हूँ। देखो अब जैसे ये वाला जो स्टडी मटेरियल है वो प्रिंट हुआ है अक्टूबर 2021 में, तो इसका मतलब अभी हमें अक्टूबर यानी नवंबर में या फिर दिसंबर 2021 में यदि कोई भी नोटिफिकेशन आया है तो वो भी हमें क्लास में कवर करना होगा। वो हम जो कवर करेंगे वो लाइव क्लास में कवर करेंगे, ठीक है। आ, ये क्लियर हो गई ये चीज तुम्हें।
आ, है ना, यानी इसका मतलब जब भी हम exams दे रहे हैं उससे सिक्स मंथ्स पहले तक के हमें सारे नोटिफिकेशंस पढ़ने हैं।
Yes ma'am.
स्टडी मटेरियल को चेक करना, यदि वो अपडेटेड है तो ठीक है, वेल एंड गुड है, यदि थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक है प्रिंटर नहीं तो फिर उसके बाद हमें वो हम लाइव क्लास में डिस्कस करेंगे। अच्छा, अभी की जो मैं क्लास करूंगी वो direct tax की हमारी क्लास होगी। Direct tax और GST, इनके भी सबके रिकॉर्डिंग लेक्चर आपको मिलेंगे। Direct tax में एक और चीज मैं आपको बताना चाहूंगी, जो तुम्हारे exams के लिए एप्लीकेबल है, जो exams के लिए एप्लीकेबल है वो है फाइनेंस एक्ट 2021, ठीक है, वो तुम्हारे exams के लिए एप्लीकेबल है। और ये जो फाइनेंस एक्ट 2021 एप्लीकेबल है वो जून 2022 एंड ऑनवर्ड्स, ऑनवर्ड्स का मतलब है यदि कोई दिसंबर 2022 में भी exams देना चाहते हैं तो उनके लिए ये finance act 2021 finance act applicable है direct tax में। और वही दूसरा जो प्रीवियस ईयर है, प्रीवियस ईयर है तुम्हारे exams के लिए कौन सा है, 2021 से लेकर 2022, और जो असेसमेंट ईयर है वो है 2020-22 से लेकर 2023। अब थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया होगा तुम्हें कि मैम ये प्रीवियस ईयर क्या होता है, असेसमेंट ईयर क्या होता है, ये फाइनेंस एक्ट क्या होता है। Is it clear? ये कंफ्यूजन हो रहा होगा आप दोनों को। हाँ जी, कंफ्यूजन हो रहा होगा या नहीं, या ये सब चीजें?
No ma'am assessment
हाँ बोलो, हाँ बोलो।
hello ma'am assessment year तो होता है जो हमारा अभी अ, चल रहा होता है, जैसे कि अ, आने वाला मतलब 2023 आएगा I think.
हाँ आ, देखो मैं अभी अभी हम सारा मैं डिस्कस करूंगी अभी।
और प्रीवियस ईयर जितने भी।
आ, सिर्फ ये चीज आ, इसका ये मैं पीडीएफ अपलोड कर दूंगी, not an issue. अच्छा, एक और चीज जो हमारी क्लास होंगी मुझे बता देना आपको कैसे कंफर्टेबल है। देखो जो हमारी क्लासेस होती हैं कंप्यूटर पे भी चल जाती हैं, यदि आप लोगों के पास कंप्यूटर है या फिर लैपटॉप है, जैसे मैंने कहा कि रिकॉर्डिंग लेक्चर है, लैपटॉप या कंप्यूटर पे भी चल सकती हैं, अदरवाइज मोबाइल पर भी चल जाती है। मोबाइल में आपको क्या करना होगा, एक ऐप मेरा डाउनलोड करना होगा, CS SARIKA GUPTA classes के नाम से है प्ले स्टोर पर, उसकी लिंक मैं शेयर कर दूंगी। ऐप में ही वहीं पर रिकॉर्डिंग लेक्चर आपको मिलेंगे जब आप रजिस्ट्रेशन कराओगे, ठीक है। तो ये ऐप पर भी इनमें से कोई भी एक मोड आपको चूज करना होगा, या तो कंप्यूटर या लैपटॉप पर क्लासेस लेनी है उस पर, अदरवाइज मोबाइल पर, ठीक है। ये तो हो गया हमारा रिकॉर्डिंग लेक्चर का, जिसमें कि आप अपने टाइम के हिसाब से कंफर्ट कंफर्टेबली आप देख सकते हो। दूसरा लाइव क्लास तो आप किसी से भी आ, किसी भी मोड में ले सकते हो, लैपटॉप या कंप्यूटर या फिर मोबाइल से, ठीक है। और जो आपको नोट्स वगैरह जो मिलेंगे मेरी तरफ से, जो टेस्ट सीरीज होगी वो आपको मोबाइल में ऐप पर ही मिलेगी, ठीक है। तो इस चीज को मैं आपको क्लैरिफाई कर रही हूँ। अच्छा, आ, आज जो हमारी क्लास है बेटा वो direct tax से रिलेटेड है। अच्छा, एक चीज और मैं आपको बताना चाहूंगी, अभी जैसे मैंने कहा कि जो फर्स्ट मॉड्यूल में फोर सब्जेक्ट्स हैं, चारों ही सब्जेक्ट्स हमारे हंड्रेड मार्क्स के हैं। जेआईजी का भी, कंपनी लॉ का भी हमारा हंड्रेड मार्क्स का है, TAX लॉ का भी हमारा हंड्रेड मार्क्स का और एसबीसी का भी हमारा हंड्रेड मार्क्स का है। TAX लॉ में जैसे direct tax और GST मैंने बताया, ये हमारा फिफ्टी मार्क्स का हो जाता है, direct tax और GST भी हमारा फिफ्टी मार्क्स का हो जाता है। हर सब्जेक्ट में, हर सब्जेक्ट में हमारे कंपलसरी मिनिमम फोर्टी मार्क्स आने कंपलसरी हैं। यदि किसी भी एक सब्जेक्ट में फोर्टी से कम मार्क्स आ जाते हैं तो हम फेल हो जाएंगे, तो फोर्टी हमारे मिनिमम होने चाहिए। अब थोड़ा सा आप सोचेंगे मैम फोर्टी फोर्टी यदि हम ले आते हैं चारों सब्जेक्ट्स में, तो that means कि चारों सब्जेक्ट्स में जो टोटल एग्रीगेट हमारा होता है वो वन सिक्सटी होता है। मान लो मेरा फोर्टी इसमें भी आए जे में, फोर्टी मेरे कंपनी लॉ में आए, फोर्टी मेरे TAX लॉ में आए, फोर्टी मेरे एसबीसी में आते हैं, तो टोटल मेरा वन सिक्सटी है। तो क्या मैम हम तब पास हो जाएंगे? बिल्कुल नहीं होंगे बेटा। टोटल जो एग्रीगेट मार्क्स होने चाहिए मिनिमम टू हंड्रेड मार्क्स होने चाहिए। यहाँ इसी एस आई ने स्पेशल बोले, यानी टोटल चारों सब्जेक्ट्स में टू हंड्रेड होने चाहिए और एक इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स में फोर्टी होने चाहिए, तो अब हमारा वो मॉड्यूल क्लियर होगा। तो यदि चारों सब्जेक्ट्स में हमारे फोर्टी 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 भी आ जाते हैं, वैसे तो इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स में हम पास माने जाएंगे, लेकिन एग्रीगेट में क्योंकि हमारा टू हंड्रेड से कम मार्क्स का स्कोर बैठ रहा है, तो उस वाले केस में हमारा वो पूरा ही मॉड्यूल हमारा अनक्लियर रहेगा और हमें दोबारा से exams देना होगा। तो मेन अपना क्या करना है तुम्हें, फोर्टी फोर्टी का टारगेट नहीं रखना है, आपको जो टारगेट रखना है हंड्रेड मार्क्स का रखना है कि नहीं मुझे जे आई में हंड्रेड मार्क्स लेके आने हैं, कंपनी लॉ में भी हंड्रेड मार्क्स लेके आने हैं, TAX लॉ में भी हंड्रेड मार्क्स और एसबीसी में भी हंड्रेड मार्क्स। अब यदि किसी भी सब्जेक्ट में फोर्टी मार्क्स आ भी जाते हैं और दूसरे सब्जेक्ट्स में सपोज करो इसमें मेरे फिफ्टी आ गए कंपनी लॉ में, मेरे नहीं मतलब आपके, इसमें भी फिफ्टी आ गए और इसमें सिक्सटी आ गए, इंडिविजुअली रूप से हम चारों सब्जेक्ट्स में क्लियर है क्योंकि हमारे फोर्टी, फोर्टी या फोर्टी से अबव है, और टोटल यदि मैं देखती हूँ तो सिक्स, टू हंड्रेड मार्क्स है, तो उस वाले केस में मेरा ये पूरा मॉड्यूल क्लियर माना जाएगा। Is it clear?
Yes ma'am.
Clear? चल अच्छा, अब अपनी क्लास यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं। अभी जो हमारा जो direct tax की क्लास है, अभी जैसे मैंने आपको बताया, ये जो TAX लॉ का पेपर है हमारा ऑप्शन वाला होगा, ओ एम आर शीट में हमें मिलेगी। क्वेश्चन थोड़े से लेंदी होते हैं, अब आ, देखने में तो लगता है कि O M R sheet easy होगा, किसी पर भी टिक मार देंगे, आ, लेकिन बेटा इसमें जो M R O M R sheet का जो पेपर है इसमें नेगेटिव मार्किंग होती है, ठीक है। तो हमें बिल्कुल ही कंसेप्ट यहाँ पे क्लियर होना चाहिए, पूरा प्रैक्टिस हमें करनी है यहाँ पर। आ, बिना प्रैक्टिस की और बिना कंसेप्ट के क्लियर हुए बिना हम ये exams क्लियर नहीं कर सकते, ठीक है। तो सबसे पहले हम direct tax को लेके चलेंगे।
वॉइस ब्रेक हो रहा है।
सॉरी, हाँ बोलो।
हेलो।
अब देखो अभी direct tax में जैसे मैंने बोला कि यहाँ पे फाइनेंस एक्ट 2021, सबसे पहले तो हम फाइनेंस एक्ट को समझ लेते हैं, ये फाइनेंस एक्ट होता क्या है, ठीक है।
नो।
फाइनेंस एक्ट अभी आ, देखो सबसे पहले तो क्या होता है कि हमारा फाइनेंस नाम, जैसे नाम से ही लग रहा है फाइनेंस, यानी फाइनेंस का मतलब हो गया पैसा अर्न करने से रिलेटेड कोई लॉ। अभी रिसेंटली एक बजट आया था, कुछ मालूम है आप लोगों को बजट क्या होता है? बजट आया था या सुना था कुछ अभी रिसेंटली बजट के बारे में? फरवरी में अभी बजट आया था, फर्स्ट फरवरी को।
मैम सुना था बट लेकिन अभी पढ़ा
हाँ सुना था, वो पढ़ा नहीं क्योंकि, हाँ क्योंकि अभी आप बच्चे ही हो, क्योंकि नौ अभी आप लोगों को लगा कि मतलब अभी इसके कोई रिलेटेड हमारी कोई नॉलेज भी नहीं थी ना, तो कोई ऐसा इशू नहीं है।
यस मैम अभी।
तो फाइनेंस यानी पैसा अर्न करने से रिलेटेड एक लॉ बन जाता है। सबसे पहले तो एक पैसा अर्न करने से रिलेटेड यानी एक बजट आता है शुरू में। बजट का मतलब है वहां पे अभी जो हमारी जो फाइनेंस मिनिस्टर है निर्मला सीतारमन जी, उन्होंने ही बजट पेश किया था, ठीक है, पिछले साल यानी 2021 में, 2021 यानी पिछले साल, ये तुम्हारे एग्जाम के लिए यही वाला फाइनेंस एक्ट एप्लीकेबल है।
हाँ जी। हम्म।
तब वो बजट आया था। बजट का मतलब है उसमें पूरा क्या होता है कि इनकम और एक्सपेंडिचर की डिटेल होती है कि हमारे कंट्री में हम ऐसे TAX लगाएंगे, हमारा इतना इनकम होनी चाहिए और हम ऐसे ऐसे एक्सपेंडिचर करेंगे। तो वो बजट क्या होता है, बजट पेश किया निर्मला सीतारमन जी ने पार्लियामेंट में।
हम्म। हम्म।
फिर वो बजट, बजट को ही हम यहाँ पर क्या कहते हैं, एक तरीके से वो बिल होता है, बिल है वो फाइनेंस बिल। अब वो फाइनेंस बिल प्रेजेंट होता है इन पार्लियामेंट।
हम्म।
पार्लियामेंट में जब वो रखा जाता है, पार्लियामेंट के दो हाउसेज हैं, एक तो राज्यसभा और एक लोकसभा। जब राज्यसभा और लोकसभा दोनों से ही वो पास हो जाता है तो फिर वो क्या बन जाता है, फाइनेंस एक्ट।
हम्म। एक्ट।
वो एक्ट बन गया, यानी 2021 की मैं बात कर रही हूँ। अभी आप कहोगे कि मैम हम तो exams जून 2022 में दे रहे हैं। मैंने आपको पहले ही बताया बेटा, जो भी स्टूडेंट्स जून 2022 में exams दे रहे हैं या उसके बाद में दिसंबर 2022 में देंगे, उनके लिए यानी इस साल ये फाइनेंस एक्ट एप्लीकेबल होगा, finance act 2021। Is it clear?
Yes ma'am.
यानी पिछले साल 2021 में जब निर्मला सीतारमन जी ने जो पार्लियामेंट में बिल पेश किया था, फाइनेंस बिल, और वो जब पार्लियामेंट में दोनों सदनों से यानी राज्यसभा लोकसभा से पास हो गया तो वो तब उस समय पर वो क्या बन गया, फाइनेंस एक्ट। और ये फाइनेंस एक्ट 2021 आप लोगों के एग्जाम के लिए एप्लीकेबल है, यानी that means कि जून 2022 एंड ऑनवर्ड्स, यानी कोई भी दिसंबर 2022 में एग्जाम देंगे उनके लिए फाइनेंस एक्ट एप्लीकेबल है। अच्छा, अब हम प्रीवियस ईयर, मैंने बोला कि प्रीवियस ईयर आपके एग्जाम के लिए ये है और असेसमेंट ईयर ये है। अब इन दोनों में डिफरेंस समझ लेते हैं। पहले तो ये फाइनेंस एक्ट देखते हैं, यहाँ पे फाइनेंस एक्ट किन पर एप्लीकेबल होता है। फाइनेंस एक्ट कुछ पर्सन्स पर एप्लीकेबल होता है। पर्सन, पर्सन की हम डेफिनेशन देखेंगे। दूसरा एक और चीज, अभी जैसे मैंने आपको बताया कि हमारा जो TAX का पेपर है ये दो पार्ट में डिवाइड है, एक तो direct tax और दूसरा क्या है GST. क्या इन दोनों में डिफरेंस आप लोगों को मालूम है, direct tax और GST?
Yes ma'am.
डिफरेंस मालूम है? देखो, यदि मैं डिफरेंस देखूं, direct tax का मतलब होता है, direct tax का मतलब है INCOME TAX. INCOME TAX यानी किसी भी पर्सन को जो भी इनकम गेन हो रही है उस इनकम पर जो भी TAX लगेगा वो हमारा direct tax कहलाएगा। आज मैं सारिका गुप्ता, यदि मुझे कोई भी इनकम हो रही है, जो भी मेरी इनकम हो रही है, या मेरे हस्बैंड को जो इनकम हो रही है, मेरे बच्चों को जो भी इनकम मिल रही है, बच्चों की खैर मैं बात नहीं करूंगी क्योंकि अभी वो आ, अभी इतने बड़े नहीं हुए हैं, छोटे ही हैं, तो मुझे जो भी इनकम हो रही है या मेरे हस्बैंड को जो भी इनकम हो रही है, तो उसी पर्सन को यानी जो भी वो अर्न कर रहा है उसको उसके नाम से ही वो INCOME TAX जाएगा। मुझे जो इनकम मिल रही है गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को मैं जो TAX डिपॉजिट करूंगी अपने नाम से करूंगी, मेरे हस्बैंड को जो इनकम हो रही है वो मेरे हस्बैंड INCOME TAX डिपॉजिट करेंगे अपने नाम से। इसको हम बोलते हैं direct tax, यानी जिसकी जितनी इनकम हो रही है वो अपनी पॉकेट से उतना ही TAX डिपॉजिट कराएगा, उसी पर बर्डन पड़ेगा। मैं जो भी इनकम अर्न कर रही हूँ मैं अपनी पॉकेट से TAX जमा कराऊंगी, यानी वो मेरी पॉकेट का बर्डन है। मेरे हस्बैंड को जो इनकम हो रही है वो अपने हस्बैंड, मेरे हस्बैंड अपनी पॉकेट से कराएंगे TAX डिपॉजिट, वो उनकी, क्योंकि वो उनकी इनकम है तो वो उनके पर बर्डन पड़ेगा। दूसरा इनडायरेक्ट TAX. इनडायरेक्ट TAX की यदि मैं बात करूं, इनडायरेक्ट TAX मैंने आपको बताया अभी GST इसका एक एग्जांपल है। अब GST के केस में हम क्या करते हैं, मान लिया कोई भी एक सप्लायर है, मान लिया मैं एक कोई भी हम इमेजरी वो ले लेते हैं, एक्स एक पर्सन है, एक्स पर्सन ने किसी को भी सेल की है, हम यहाँ पे कह लेते हैं मिस्टर जेड को सेल की है, तो मान लिया रुपीज वन लाख की सेल की है, तो मिस्टर एक्स ने मिस्टर जेड को जो सेल की है तो सेल के अगेंस्ट में ये उनसे GST कलेक्ट कर रहे हैं। अब मान लिया तुम ही हो, जब तुम कोई मान लिया सपोज करो कहीं पर भी मैकडोनाल्ड में या कहीं पर भी कोई भी चीज परचेज करना जा, जाते हो, बर्गर या कोई भी पिज्जा, तो उस पर तुम देखते हो कि GST लगा हुआ है, लगा हुआ है ना, तो वो दुकानदार या शॉपकीपर क्या करता है, तुमसे GST कलेक्ट कर लेता है।
Yes.
मान लिया वन लाख की सेल की उसने वन लाख पर उसने कुछ GST कलेक्ट किया, मान लिया सपोज करो हम इमेजरी फिगर ले लेते हैं, मान लिया rupees one thousand GST collect किया, तो अब इस एक्स पर्सन के पास में कितना आ गया, एक तो वन लाख रुपीज आया, वन लाख रुपीज आया और प्लस यहाँ पे GST की अमाउंट जो कि हमने इमेजरी फिगर ली है रुपीज वन थाउजेंड। तो क्या ये जो एक्स है ये पूरी की पूरी अमाउंट अपने पास रखेगा? ऑब्वियसली नो, सिर्फ अपने पास क्या रखेगा, रुपीज वन लाख, और वन लाख रुपीज क्या करेगा वो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को डिपॉजिट करेगा। ठीक है, तो यहाँ इनडायरेक्ट TAX में यदि मैं बात करती हूँ, आपसे पूछती हूँ, तो यहाँ पर जो गवर्नमेंट को TAX डिपॉजिट किसने किया है, एक्स ने किया है, एक्स ने किया है ना। तो क्या ये इसने वन थाउजेंड रुपीज अपनी पॉकेट से डिपॉजिट कराए?
Yes
ऑब्वियसली नो, ये तो इसने कहाँ से कलेक्ट किए हैं, मिस्टर जेड से कलेक्ट किए हैं और मिस्टर जेड से कलेक्ट करके यहाँ पे गवर्नमेंट को डिपॉजिट किए हैं।
no.
बर्डन जो पड़ा है वो मिस्टर जेड पर पड़ा है, मिस्टर एक्स पर कोई बर्डन नहीं पड़ा है, इन्होंने अपनी पॉकेट से नहीं कराया है। बर्डन हम उसको मानते हैं कि जिसकी पॉकेट से वो पैसा गया है। ठीक है, तो इनडायरेक्ट TAX में यहाँ बर्डन कस्टमर पर पड़ता है, डिपॉजिट कराने वाला मिस्टर एक्स है लेकिन बर्डन इसकी पॉकेट से, इसने तो क्या करा मिस्टर जेड से कलेक्ट किया और फिर गवर्नमेंट को डिपॉजिट कर दिया। यहाँ direct tax की यदि हम बात करते हैं तो यहाँ पे बर्डन उसी पर्सन पर पड़ता है। आज मैं SARIKA GUPTA जो भी अर्न कर रही हूँ तो मैं अपनी पॉकेट से यहाँ पे INCOME TAX depart INCOME TAX जो भी होगा वो मैं गवर्नमेंट को डिपॉजिट करूंगी, तो बर्डन मेरी पॉकेट पर से जो TAX जाएगा वो मेरी पॉकेट से जाएगा। तो यही मेन डिफरेंस है direct TAX और इनडायरेक्ट TAX में। बर्डन direct TAX में उसी एसएससी पर पड़ता है यानी पर्सन पर पड़ता है जो TAX डिपॉजिट कर रहा है, और इनडायरेक्ट TAX में जो TAX डिपॉजिट कर रहा है उस उस पर कोई बर्डन नहीं पड़ता बल्कि कस्टमर पर बर्डन पड़ता है। Is it clear?
Yes ma'am.
यहाँ तो कोई कंफ्यूजन direct TAX और इनडायरेक्ट TAX में डिफरेंस, यदि कई बार exams में खैर इस टाइप के इजी क्वेश्चन तो नहीं आते, लेकिन यहाँ तो कोई भी कंफ्यूजन है तो पूछो, कोई doubt, any doubt
No ma'am.
नहीं? चलो ठीक है, अभी तक तो हमने चलो बात की है direct TAX और इनडायरेक्ट TAX में डिफरेंस।
No ma'am.
अब फाइनेंस एक्ट भी हमारा क्लियर हो गया कि ठीक है मैम, जो बजट आता है, बजट यानी पार्लियामेंट के दोनों सदनों से यानी राज्यसभा लोकसभा से पास हो जाता है, फिर उसके बाद में जब पास हो जाता है ये फाइनेंस एक्ट बन जाता है, यानी ये पिछले साल बना था फाइनेंस एक्ट 2021। अच्छा, फिर उसके बाद अब बात आती है, ठीक है मैम फाइनेंस एक्ट 2021 तो हमारी समझ में आ गया, ठीक है, अब ये किस पर एप्लीकेबल होगा और इसका क्या लॉजिक है। देखो फाइनेंस एक्ट 2021 ये कहता है कि कुछ पर्सन, ये पर्सन की हम डेफिनेशन भी अभी पढ़ेंगे, यानी वो पर्सन जिनको की इनकम हो रही है कब, 2021 से लेकर 2022 ईयर, यानी ये कौन सा ईयर, यानी फर्स्ट अप्रैल 2021 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 तक जिन भी लोगों को कोई इनकम हो रही है, इनकम जनरेट हो रही है, इनकम मैं बात कर रही हूँ, इनकम, ठीक है, इनकम मिल रही है तो उस इनकम पर TAX जाएगा, देना होगा भैया। जो भी हर कोई भी पर्सन है, चाहे बिजनेसमैन है, चाहे सर्विस वाला है, चाहे वो आ, कोई भी पर्सन है, ठीक है, उसको TAX देना ही देना होता है, चाहे प्रोफेशनल है, जो भी उसको इनकम मिल रही है उसको TAX देना होगा। तो वो TAX कब देना होगा? क्या इसी साल देना होगा? नहीं, उसको वो जो इस साल की इनकम पर उसको जो TAX देना होगा वो नेक्स्ट ईयर में देना होगा। नेक्स्ट ईयर कौन सा? फर्स्ट अप्रैल 2022 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2023, यानी इस ईयर में जो भी इनकम हो रही है किसी भी पर्सन को, उस इनकम पर TAX उसको कब देना होगा? उसके नेक्स्ट ईयर में, फर्स्ट अप्रैल 2022 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 तक। इस जिस जिस साल की इनकम की हम बात कर रहे हैं उसको हम बोलते हैं प्रीवियस ईयर, प्रीवियस ईयर या फिर करंट ईयर भी बोलते हैं। और जी वो जिस साल की इनकम पर जब हम TAX देते हैं अगले साल जब हम TAX डिपॉजिट करते हैं उसको हम बोलते हैं असेसमेंट ईयर।
Yes ma'am
असेसमेंट ईयर यानी असेसमेंट का मतलब है हमारी इनकम का असेसमेंट हो रहा है, हमारी इनकम का जांच हो रही है कि यानी हमारी पिछले साल की, क्योंकि भैया इस साल से तो ये पिछले पहले ही साल हुआ ना, ये तो नेक्स्ट ईयर हो गया, ये नेक्स्ट ईयर है और ये पहले वाला साल है, यानी इस साल में इस साल में हमें TAX देना होगा 2022 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 में जो हम TAX देंगे वो देंगे अपने इस वाले ईयर के। हमें जो भी इनकम मिली है उस उस इनकम हमें जो TAX देना होगा वो अगले साल देना होगा। इज it clear या कोई एनी कंफ्यूजन यहाँ तक?
no.
नहीं। अच्छा, अब एक चीज मैं आपसे पूछती हूँ, ठीक है मैम, आपने ये तो बताया कि प्रीवियस ईयर हमारा है, मैं शॉर्ट में लिख देती हूँ प्रीवियस ईयर, यानी फर्स्ट अप्रैल 2021 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 तक आप कह रहे हैं कि मैम इस ईयर में फर्स्ट अप्रैल 2021 से, और आप कह रहे हैं कि फाइनेंस एक्ट 2021 आपके exams के लिए एप्लीकेबल है और इस ईयर में जो भी आपको इनकम मिल रही है उस इनकम पर आपको जो TAX देना होगा वो TAX को कब देना होगा? फर्स्ट अप्रैल 2022 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 तक, ठीक है, यही चीज हमने बोली है।
April thirty twenty three.
यस।
फिर आपके मन में ये भी कंफ्यूजन आ सकती है कि मैम जब इस साल की इनकम पर हम TAX इसी साल क्यों नहीं देते, ये भी हो सकता है ना। आप ये भी तो सोचोगे कि मैम जब हमारी इनकम इस साल की है, यानी फर्स्ट अप्रैल 2021 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2022, यानी अभी तो अभी तो फरवरी ही चल रहा है, अभी तो हम समझो यहाँ इस ये फरवरी यदि मैं लगा लेती हूँ, यदि मैं इसको ऐसे डिवाइड कर देती हूँ कि अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, अभी तो हम फरवरी यहाँ पर ही हैं, फरवरी सेवनटीन फरवरी, अभी तो हम इसी है, तो अभी अभी मैं एक, एक डेढ़ महीना और लगा लेती हूँ, थर्टी फर्स्ट मार्च तक की जितनी भी टोटल इनकम है उस इनकम पर मैं मैं TAX अभी इस साल नहीं दूंगी, अगले साल दूंगी। तो ऐसा क्यों मैम, इस साल की जो इनकम है इस साल की इनकम पर तो हमें TAX अभी देना होगा ना। अभी आपके मन में एक क्वेश्चन आ सकता है कि मैम जब इस साल की इनकम है तो हमें तो इसी साल देना होगा। भैया जैसे ही कि हमारा हम किसी भी शॉपकीपर से कोई सामान खरीदने जाते हैं तो हम हम क्या करते हैं, तुरंत चीज लेते हैं और तुरंत उसको पेमेंट कर देते हैं। तो ऐसे ही कि मैम जब इस साल की इनकम है तो हमें इस साल की इनकम पर तो अभी TAX देना चाहिए ना, हम अगले साल क्यों देते हैं। ऑब्वियसली आपके मन में कुछ आ, कुछ के मन में क्वेश्चन आएगा। अब बेटा ये देखो, आ, तुम लोगों ने ACCOUNTS पढ़ा होगा। अब मुझे जो इनकम हो रही है अभी मैं मैं, मैं मान रही हूँ कि मेरा फर्स्ट अप्रैल से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च तक का मेरा एक ईयर है, ये प्रीवियस ईयर है। बेटा अभी तक तो फर्स्ट अप्रैल से लेकर मेरी जो भी इनकम हुई है, अभी आज सेवनटीन फरवरी है, अभी तक तो सेवनटीन फरवरी तक ही तो मैं इनकम कैलकुलेट कर सकती हूँ ना। अभी डेढ़ मंथ डेढ़ मंथ मतलब मैं कहूँ कि वन एंड हाफ मंथ्स और रिमेनिंग है, तो मुझे क्या पता अभी वन एंड हाफ मंथ्स में मेरी टोटल इनकम कितनी होगी। तो थर्टी फर्स्ट मार्च जब डेट आ जाएगी तभी जितने भी बिजनेसमैन होते हैं अपनी एक क्या बनाते हैं, बैलेंस शीट बनाते हैं, बनाते हैं ना बैलेंस, उनके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनते हैं, यहाँ पर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनता है, बैलेंस शीट बनती है। ऐसे ही जितने भी सर्विस प्रोवाइडर हैं वो भी अपना एक इनकम स्टेटमेंट बनाते हैं, यानी पूरे साल की इनकम, तभी तो कैलकुलेट कर पाएंगे ना थर्टी फर्स्ट मार्च जब खत्म हो जाएगा। यानी थर्टी फर्स्ट मार्च के बाद में ही उन्हें पता चलता है कि अच्छा हमारे पूरे ईयर की ये वाली इनकम हुई है, तब तभी कैलकुलेशन होता है पूरे साल की। तो उस साल की जो टोटल इनकम होती है, फिर उस इनकम पर अगले साल, यानी अगले साल इस वाले नेक्स्ट ईयर में फर्स्ट अप्रैल 2022 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 में यहाँ पर एक डेट आती है जुलाई, जुलाई थर्टी फर्स्ट जुलाई, ये एक लास्ट डेट होती है कि यहाँ इस लास्ट डेट तक हमें क्या करनी होती है, अपनी एक रिटर्न फाइल करनी होती है गवर्नमेंट को, INCOME TAX डिपार्टमेंट को, और फिर हम अपना पिछले साल की इस इनकम पर जो भी हमारा TAX बैठता है हम वो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को डिपॉजिट करते हैं। Is it clear?
Yes.
कोई यहाँ तक कोई कंफ्यूजन या कोई भी डाउट है या कोई भी क्वेरी हो तो पूछो।
कोई डाउट यहाँ तक, कोई कंफ्यूजन
No ma'am.
नहीं? चलो अच्छा, एक कुछ चीज यहाँ पे देखना। अभी मैंने बोला कि फर्स्ट अप्रैल 2021 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 तक मुझे जो भी इनकम मिलेगी, जो भी मुझे इनकम गेन, अ, अ, होती है, उस इनकम पर मैं जो TAX दूंगी वो फर्स्ट अप्रैल 2022 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 में दूंगी, ठीक है। तो मैम मैं तो बिजनेस चलता ही रहेगा ना, मेरा तो बिजनेस खत्म नहीं होगा भैया, है ना। माने मैं एज ए प्रोफेशनल काम करती हूँ तो इस साल में भी प्रोफेशनल काम करूंगी, अगले साल भी करूंगी, ऐसे ही मेरा तो कंटिन्यू चलता रहेगा। तो इस साल भी तो मैं, अब चलो ये तो चीज समझ में आ गई कि इस साल की इनकम पर मैं जो TAX दूंगी वो इस साल में दूंगी, तो इस साल भी तो मैं अपना बिजनेस चलाऊंगी ना। इस साल में जो मुझे इनकम मिलेगी, जो भी मुझे इनकम गेन होती है, उस इनकम पर मैं फिर TAX कब दूंगी बेटा? जो इस साल यानी फर्स्ट अप्रैल 2022 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 में जो भी मुझे इनकम होगी, यानी जो अभी साल आया भी नहीं है उस साल जो मुझे इनकम होगी, फिर उस इनकम पर मैं जो TAX दूंगी उससे नेक्स्ट ईयर में यानी फर्स्ट अप्रैल 2023 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 में इस साल में मैं उस इनकम पर TAX दूंगी। इस इनकम के लिए फिर ये वाला ईयर फर्स्ट अप्रैल 2022 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 ये क्या माना जाएगा? प्रीवियस ईयर, और ये वाला माना जाएगा ईयर असेसमेंट ईयर इस इनकम के लिए। मान लिया सपोज करो अभी इसी फाइनेंशियल ईयर की मैं बात करती हूँ, फर्स्ट अप्रैल 2021 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2022 जो कि अभी हमारा चल रहा है, जो अभी हमारा फरवरी 17 जो आज की डेट है इसी फाइनेंशियल ईयर के दौरान है। मैं एज्यूम कर लेती हूँ, मान लिया सपोज करो मेरी जो इनकम है यहाँ पर 20 लाख है पूरे साल की, सपोज कर लेते हैं, हम एक एग्जाम्पल लेके चलते हैं, 20 लाख है, तो इस पूरे फाइनेंशियल ईयर की इस 20 लाख की इनकम पर मुझे जो TAX देना होगा वो अगले साल देना होगा इस ईयर में। तो 20 लाख की इस इनकम के लिए ये तो ईयर क्या माना जाएगा, प्रीवियस ईयर या करंट ईयर हम बोलो, और ये वाला ईयर माना जाएगा असेसमेंट ईयर, ये वाला ईयर। अच्छा इस ईयर के अब मेरा तो बिजनेस कंटिन्यू हो रहा है, मैं बिजनेस थोड़ी बंद करूंगी, मैं तो चल रहा है जो भी है मेरा प्रोफेशनल है बिजनेस है। अब इस साल में भी मेरी तो इनकम हो रही है, इस साल मेरी जो अगले साल नेक्स्ट ईयर यानी जो अभी आया भी नहीं है फर्स्ट अप्रैल 2022, अभी तो ये डेट आई नहीं है, हम सपोज कर लेते हैं इस ईयर में भी मेरी जो इनकम होती है सपोज करो वो 25 लाख होती है पूरे साल की, सपोज कर रहे हैं।
तो इस वाली इनकम के लिए ये वाला ईयर क्या माना जाएगा, प्रीवियस ईयर, और ये वाली इनकम के लिए 25 लाख की इनकम के लिए फिर असेसमेंट ईयर होगा ये वाला फर्स्ट अप्रैल 2023 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2024। ठीक है, तो एक ही ईयर को, एक ही ईयर प्रीवियस ईयर भी हो सकता है और एक ही ईयर असेसमेंट ईयर भी हो सकता है।
Yes.
अब मैं आपसे पूछती हूँ, क्या ये वाला ईयर असेसमेंट ईयर भी होगा? बिल्कुल होगा। देखो ये वाला ईयर असेसमेंट ईयर क्या कौन, कौन सी इनकम के लिए होगा? जो इससे फर्स्ट अप्रैल 2020 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 में जो भी मुझे इनकम हुई होगी पिछले साल, फर्स्ट अप्रैल 2020 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2021, यानी जब कोरोना का बहुत ज्यादा प्रकोप चल रहा था, प्रकोप ही था वो, है ना, फर्स्ट अप्रैल 2020 से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2021, यानी जब मार्च तो पिछले साल 2021 में जब सेकंड लहर आई थी, बहुत ही डेंजरस लहर थी, है ना, मार्च अप्रैल में जब आई थी, उस डेट में, उस ईयर में जो भी मुझे इनकम हुई होगी, उस इनकम पर मैं तो जो TAX दूंगी वो मैं इस साल दिया होगा मैंने, तो उस इनकम के लिए मान लो मैं सपोज कर लेती हूँ उस वाले इनकम उस साल में यदि मुझे इनकम कितनी हुई होगी, एट लाख हुई होगी, तो एट लाख की इनकम के लिए ये क्या होगा, प्रीवियस ईयर होगा, और एट लाख की उस इनकम के लिए ये क्या होगा, असेसमेंट ईयर होगा।
हाँ हाँ।
Is it clear?
Yes ma'am.
कोई डाउट यहाँ तक, कोई भी कंफ्यूजन है तो बताओ, पूछो यहाँ पे, कोई भी डाउट है तो।
Yes.
हाँ जी, कोई भी डाउट है तो पूछ लो। कोई कंफ्यूजन या कोई भी, जब यदि कंफ्यूजन होगा तो नहीं क्लियर हो पाएगा, बता दो मुझे यदि कोई भी कंफ्यूजन है तो।
No ma'am.
नहीं खुशी आपको
No ma'am.
नहीं? चलो आगे चलते हैं। चलो ठीक है मैम, ये तो क्लियर हो गया, असेसमेंट ईयर का क्लियर हो गया, प्रीवियस ईयर का क्लियर हो गया और फाइनेंस एक्ट का भी क्लियर हो गया। फाइनेंस एक्ट यानी 2021 वो एप्लीकेबल तुम्हारे एग्जाम के लिए, ठीक है। तो यानी फाइनेंस एक्ट अब आप थोड़ा समझ में आ रहा होगा कि मैम ये फाइनेंस एक्ट का रोल क्या होता है। फाइनेंस एक्ट 2021 में वहां पर रेट बताते हैं TAX का। जनरली जब बजट आता है, uh, जैसे अभी भी फर्स्ट,
हाँ रेट।
हाँ फर्स्ट फरवरी को रेट बताते हैं, मतलब बहुत सारे बिजनेसमैन को आपने सुना होगा, सुनते हैं अरे पता नहीं आज बजट आएगा, हमारे लिए कुछ फायदा हुआ है नहीं बजट में, हमारे लिए कुछ गवर्नमेंट ने कुछ दिया है नहीं, अच्छा आया तो मोदी जी को तारीफ करने लग जाते हैं, नहीं होता अरे बेकार की गवर्नमेंट है, कुछ नहीं हमें दिया, इससे तो कांग्रेस आती, इससे तो वो आता है फलाना फलाना, है ना।
मैम रेट।
तो यहाँ पर रेट बताते हैं जब बजट आता है कि हमारी इनकम पर इतने परसेंट यहाँ पर रेट, इतना इतने रेट पर हमें TAX देना होगा या हमें कुछ इतने बेनिफिट दिए गए हैं। तो हमें सिर्फ यहाँ पे फाइनेंस एक्ट 2021 पढ़ना है अभी, क्योंकि हम और फाइनेंस एक्ट पर ध्यान नहीं देंगे, अदरवाइज कंफ्यूजन हो जाएगा अभी आपको। यहाँ तक पॉइंट क्लियर आपको? यहाँ तक कोई कंफ्यूजन?
नहीं, चलो ठीक है।
No ma'am.
अब मैं अब थोड़ा सा अपने एक नोट्स खोल लेती हूँ। जनरली जो मैं आपको पढ़ाऊंगी अपने नोट्स से ही पढ़ाऊंगी, लेकिन एक स्टडी मटेरियल भी मैंने यहाँ पे खोला है। अच्छा, एक चीज मैं आपको बताना भूल गई, <clears throat> जितने भी ये सारे सब्जेक्ट्स हैं, ये जितने भी मैंने आपको बताया J I J company law, tax law, S B C, सारे सब्जेक्ट्स में से TAX को छोड़कर बाकी तीनों सब्जेक्ट्स के लिए आप अपने स्टडी मटेरियल भी रेफर कर लेना। हालांकि उसके लिए भी आपको नोट्स वगैरह मैं दूंगी, नोट्स वगैरह रेफर करना, लेकिन स्टडी मटेरियल भी रेफर कर सकते हो। और TAX के लिए यदि पुराना है प्रिंट तो उसके लिए अपना स्टडी मटेरियल रेफर मत करना, सिर्फ नोट्स करना। हाँ, ये मुझे बता देना कि उसका प्रिंट डेट क्या है, तब मैं आपको बताऊंगी कि वो आपको रेफर करना है या नहीं करना। ठीक है, यहाँ पे अक्टूबर है, अक्टूबर भी यदि आपके स्टडी मटेरियल पे है तो आप वो रेफर कर लेना, अक्टूबर 2021 की डेट भी है। सिर्फ आपको क्या करना है, नोट्स के नोट्स से पढ़ना है, नोट्स से आ, सारा जो कंसेप्ट क्लियर करना है वो से करना है। बाकी जो प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल क्वेश्चंस करना है वो स्टडी मटेरियल के करना है, और कुछ क्वेश्चंस जो मैं दूंगी वो करना है, ठीक है, प्रैक्टिस। अच्छा, अब मैं अपने नोट्स वाला ये पॉइंट खोल लेती हूँ। यहाँ तक तो अभी जो हमने डिस्कस किया है कि कि वही अभी मैंने आपको एक फाइनेंस एक्ट के बारे में बताया, दूसरा मैंने आपको प्रीवियस ईयर और असेसमेंट ईयर के बारे में बताया। नेक्स्ट और क्या चीज है कि ये जो फाइनेंस एक्ट है, यानी जो INCOME TAX हम कह कह देते हैं या DIRECT TAX हम कह लेते हैं, किन पर्सन पर एप्लीकेबल है। तो यहाँ INCOME TAX एक्ट है एक, INCOME TAX एक्ट 1961, यानी ये भी एक एक्ट है।
Yes ma'am.
1961 में पहले ही क्या था, एक बिल था, बिल, फिर उसके बाद ये पार्लियामेंट के दोनों सदनों से पास हुआ और फिर उसके बाद वो एक्ट बन गया।
Yes.
तो यहाँ फाइनल INCOME TAX एक्ट में बोला गया कि यानी जिन जिन भी पर्सन की इनकम होगी उस इनकम पर TAX लगेगा, लेकिन TAX का रेट क्या होगा, इस एक्ट में बोला गया हर साल एक फाइनेंस एक्ट होगा, यानी पहले फाइनेंस बिल, वही जैसे मैंने बजट की बात कही, हर साल फाइनेंस बिल आएगा, बिल जब दोनों सदनों से पास होगा वो एक्ट बन जाएगा। फिर उस फाइनेंस एक्ट में जो भी रेट बोले गए होंगे हर साल उन इनकम पर्सन की इनकम पर, इन वाले पर्सन की इनकम पर उसी रेट से उनको TAX देना होगा। तो ये INCOME TAX में बताया गया था, इसी वजह से हर साल फाइनेंस एक्ट पास होता है।
Yes.
अच्छा, फिर ये INCOME TAX एक्ट में ही बताया गया कि पर्सन कौन पर्सन, यानी पर्सन कौन से पर्सन, भाई पर्सन कहते किसको है। अब यदि मैं आपसे पूछूं पर्सन का मतलब क्या होता है, मैं आपसे पूछती हूँ यदि पर्सन किसको बोलेंगे हम, थोड़ा सा बताओगे मुझे पर्सन किसको बोलते हैं?
आपको कि मैम जीते जागते इंसान जैसे है ना कि भाई आप भी एक पर्सन हो, हम भी पर्सन है, सभी पर्सन है, मैंने जो जीते जागते इंसान जिनकी नेचुरल बर्थ है, आप यही कहोगे कि मैम भैया आप SARIKA GUPTA मैम आप पर्सन हो, हम भी पर्सन है, सभी पर्सन है जो बोल सकते हैं, देख सकते हैं, है ना। लेकिन लॉ में कुछ चीज बोली गई है। अच्छा, एक चीज और हमेशा ध्यान रखना, जितने भी एक्ट है, अभी आपको एक्ट बहुत सारे पढ़ने हैं। अभी तो TAX में आप INCOME TAX पढ़ोगे और GST का भी पढ़ोगे, GST एक्ट भी पढ़ोगे। इधर मैं जीआईजीएल की बात करूँ, यहाँ पे भी बहुत सारे एक्ट पढ़ोगे। कंपनी लॉ में भी कंपनी एक्ट, कंपनीज एक्ट पढ़ोगे, एसबीसी में भी पढ़ोगे। जितने भी एक्ट हैं सब में, सब एक्ट में कुछ ना कुछ डेफिनेशंस दी गई होती है। तो वो डेफिनेशंस जो दी हुई होती हैं हर एक्ट में, वो सेक्शन टू के अंडर में दी गई होती हैं। हर एक्ट में सेक्शन टू बताता है, डेफिनेशन देता है कि यानी वो एक्ट किन किन पर एप्लीकेबल है। तो ऐसे ही INCOME TAX के एक्ट के सेक्शन टू में यहाँ जो सेक्शन टू और ये जो ब्रैकेट में लिखा है इसको हम बोलते हैं section two sub section thirty one. Section two के बहुत सारे पार्ट हो जाते हैं, जैसे सेक्शन टू सबसेक्शन वन में एक डेफिनेशन, किसी वर्ड की डेफिनेशन दे दी है, सेक्शन टू सबसेक्शन टू में किसी और वर्ड की डेफिनेशन दे दी है, सेक्शन टू सबसेक्शन थ्री और इस तरीके से बहुत वर्ड्स की डेफिनेशन दी हुई होती है हर एक्ट में। तो यहाँ INCOME TAX एक्ट के सेक्शन टू सबसेक्शन थर्टी वन में पर्सन की डेफिनेशन दी गई है, यानी ये जो फन, जो INCOME TAX है एप्लीकेबल है इन इन पर्सन पर एप्लीकेबल है। तो यहाँ इस एक्ट ने बोला कि पर्सन इंक्लूड्स, इंक्लूड्स वर्ड का यूज किया है। इंक्लूड्स का मतलब है ये इंक्लूसिव डेफिनेशन है, यानी इन्होंने कुछ ऐसे नहीं बोला, इन्होंने बोला कि पर्सन में ये ये सब कुछ इंक्लूड होंगे। इन्होंने बोला एक तो इंडिविजुअल, इंडिविजुअल का मतलब होता है जीता जागता इंसान, यानी जो कि बर्थ होता है, जिसका जो जन्म होता है बाय बर्थ होता है, जैसे मैं हो गई जीता जागते इंसान, आप हो गए, जो अभी हम थोड़ी देर बाद पहले बात कर रहे थे। इंडिविजुअल का मतलब क्या, जीता जागता इंसान, ठीक है, यानी जो भी भैया जिसने जन्म लिया वो इंडिविजुअल हो गया। दूसरा एक हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली, इसको हम बोलते हैं एच यू एफ। अब यहाँ पे देखो कई बार क्या होता है, इंडिविजुअल की यदि मैं बात करती हूँ, इंडिविजुअल की पहले तो इंडिविजुअल को हम डिस्कस कर लेते हैं। इंडिविजुअल जैसे हमने कहा कि जीता जागता इंसान, भैया मैं SARIKA GUPTA, CS SARIKA GUPTA अपना काम कर रही हूँ, कोचिंग दे रही हूँ, अपना ऐसे पीसीएस भी काम कर रही हूँ, प्रैक्टिसिंग कंपनी सेक्रेटरी भी, तो मैं जीता जागते इंसान अपने नाम से काम कर रही हूँ, तो मेरे पर भी INCOME TAX एप्लीकेबल होगा, यानी मुझे जो इनकम होगी मुझे उस पर INCOME TAX देना होगा, ठीक है। ऐसे ही कल को आप हिमांशी और <clears throat> नाम क्या खुशी, आप भी ऐसे माने एटीन ईयर से अबव हो जाते हो और कल को कोई काम करते हो तो आपके भी इनकम पर जो भी TAX होगा वो आपको INCOME TAX पे करना होगा।
अच्छा, उसको हम बोलते हैं इंडिविजुअल। दूसरा होता है हमारा हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली। एचयूएफ के बारे में कुछ मालूम है कि इसको हम क्या बोलते हैं, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली? ये होती क्या चीज है हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली?
मैम जो फैमिली बिजनेस होता है।
हाँ बिल्कुल राइट, जो फैमिली बिजनेस होता है। देखो क्या होता है हिंदूज में, आ, अभी तो सब न्यूक्लियर फैमिली वगैरह चल रही है, मतलब ट्रेडिशन चल रहा है। पहले पहले के टाइम में क्या होता था, ज्वाइंट फैमिली होती थी। भैया हम भी जब बहुत छोटे थे तो जैसे चाचा ताऊ है ना, सब सभी आ, सभी एक संयुक्त परिवार होता था, ज्वाइंट फैमिली होती थी। तो कई बार बिजनेस जो होता है वो ज्वाइंट फैमिली के नाम से ही चलता है, है ना। तो अब बिजनेस जो चल रहा है ज्वाइंट फैमिली के नाम से चल रहा है। भैया एक <clears throat> हम मान लेते हैं खरबंदा फैमिली है, उसमें बाबा भी, चाचा भी, ताऊ भी और पड़बाबा और सब कुछ सारे अपने जेंट्स मिलके एक बिजनेस चला रहे हैं। नाम ही उस बिजनेस का नाम खरबंदा एसोसिएट्स कुछ ऐसे रख दिया गया। तो क्या अब उनको तो भाई इनकम अर्न कर रहे हैं ना, वो इनकम अर्न कर रहे हैं उसी नाम से, तो क्या उन पर TAX लगेगा? बिल्कुल लगेगा भैया। गवर्नमेंट कभी नहीं छोड़ती, कोई भी पर्सन यदि कोई इनकम जनरेट कर रही है, कोई भी कर रहा है, तो INCOME TAX डिपार्टमेंट कहता है कि भैया आप यहाँ पे इंडिया में रह के इनकम जनरेट कर रहे हो तो हमें TAX दे दो, ठीक है। तो ज्वाइंट फैमिली पर भी यहाँ TAX लगेगा, यानी उसको भी पर्सन में इंक्लूड कर लिया गया। हालांकि जो हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली है, एक तरीके से यदि हम माने तो कोई जीता जागता इंसान नहीं है, जो बिजनेस चल रहा है यहाँ पर खरबंदा फैमिली के नाम से चल रहा है, खरबंदा फैमिली, हालांकि उसके जो मेंबर्स हैं वो जीते जागते इंसान है, लेकिन जो इस नाम से बिजनेस चल रहा है वो तो जो परिवार का जो नाम चल रहा है वो जीता जागता इंसान नहीं है, उसका रजिस्ट्रेशन हो यानी वो एचयूएफ है, तो उसको भी यहाँ पे पर्सन में इंक्लूड किया गया। Is it clear? हाँ जी क्लियर है या नहीं? यहाँ पे कोई कंफ्यूजन? यानी एचयूएफ को भी INCOME TAX देना होगा।
मैम क्लियर है।
अच्छा तीसरा यहाँ पे कंपनी। अब कंपनी के बारे में कुछ जानते हो? कंपनी के बारे में कुछ जानते हो या देखो एज ए कंपनी सेक्रेटरी, भैया मैं कहती हूँ आप कंपनी सेक्रेटरी हो, भाई कोर्स करें तो भैया पास भी हो जाओगे, कोई ऐसी दिक्कत थोड़ी है। एज ए कंपनी सेक्रेटरी आपका काम ही आगे फ्यूचर में सारा कंपनी से होना है। कंपनी का मतलब होता है कुछ लोग पर्सन मिलके, कुछ मिलके, कुछ पर्सन मिलके एक आर्टिफिशियल बना देते हैं। देखो जैसे कि मान लीजिए सपोज करते हैं, मैं, चलो मैं अपनी बात नहीं करती हूँ, मैं क्योंकि कंपनी सेक्रेटरी हूँ, मैं आप दोनों की बात करती हूँ। खुशी हो गई और साथ में हिमांशी हो गई और साथ में रिया हो गई, शायद रिया नहीं आज क्लास में, हिमांशी हो गई एंड रिया, ये तीनों मिलके सोचते हैं कि हमें कुछ अलग सोचना है। तीनों सोचते हैं, तीनों सोचते हैं कि चलो हम एक कंपनी बनाते हैं।
अलग अलग फैमिली से बिलोंग है। खुशी शायद रस्तोगी है, हिमांशी अग्रवाल है, रिया भटनागर, रिया क्या नाम है उसका, जो भी है, चलो रस्तोगी जो भी है, तीनों मिलके सोचते हैं। अब जॉइंट फैमिली तो है नहीं है हिंदू जॉइंट फैमिली, इन तीनों ने मिलके सोचा हम एक कोई कंपनी बनाते हैं, हम बनाते हैं, इन्होंने कहा कि अपना शुरू का नाम ले लेते हैं के एच आर। तो इन्होंने के से खुशी, एस से हिमा-, हिमांशी और आर से, ठीक है, के एच आर नाम से कंपनी बनाते हैं। तो एक कंपनी बन गई, ये क्या है, एक आर्टिफिशियल पर्सन है, यानी अब जो काम चलेगा वो के एच आर कंपनी के नाम से चलेगा। भाई आप लोगों ने कंपनियों के नाम सुने होंगे, रिलायंस कंपनी है या फिर <clears throat> बहुत सारी कंपनियां हैं, लैक्मे की कंपनी हो गई है ना, और लैक्मे की हो गई, संतूर की हो गई, पता नहीं कितनी कितनी कंपनियां हैं। कोई भी पर्सन, मतलब कोई भी इंडिविजुअल जब कोई भी प्रोडक्ट को खरीदता है तो कंपनी के नाम से ही खरीदता है, कंपनी का ही ना, नाम से ही वो प्रोडक्ट बिकता है। तो ऐसे ही आप लोगों ने सोचा कि क्यों ना हम भी एक कोई ऐसे प्रोडक्ट्स बनाते हैं, मेकअप, कोई भी मेकअप के प्रोडक्ट्स या कोई भी चीज़ बनाते हैं इस कंपनी के हम बनाएंगे। तो आप लोगों ने क्या करा, उस कंपनी, एक कंपनी बनाई। अब ये मत पूछना कंपनी बनती कैसे है, वो हम डिस्कस करेंगे एसबीसी वाले पेपर में कि कंपनी बनती कैसे, उसके लिए बहुत थोड़े से स्टेप्स होते हैं। स्टेप्स क्या होते हैं, आरओसी को फाइलिंग जाती है, वो उस, उस सब्जेक्ट में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो कंपनी बनाना भी सीख जाओगे। तो कंपनी बनाई, अब कंपनी भी दो तरीके की होती है हमारी, एक होती है हमारी प्राइवेट कंपनी जिसको कि मैं यहाँ पे पीवीटी लिख देती हूँ, और दूसरी होती है हमारी पब्लिक कंपनी। इन दोनों में डिफरेंस पता है क्या होता है? डिफरेंस मालूम है प्राइवेट कंपनी और पब्लिक कंपनी में डिफरेंस
यस मैम।
क्या, बोलो बताओ।
मैम जो पब्लिक कंपनीज होती है वो मतलब जो अ, पैसे लेती है वो कब- आम लोगों से लेती है।
हाँ, जो पब्लिक कंपनी है वो अपने शेयर इशू कर सकती है आम पब्लिक को, उनको अपने शेयर्स दे सकती है और उनसे फंड रेज कर सकती है। लेकिन जो प्राइवेट कंपनी है वो अपने शेयर इशू नहीं कर सकती, सिर्फ जो उसके प्रोपराइटर है, यानी इस प्राइवेट कंपनी में जो पैसा लगाएंगे वो सिर्फ यही लगाएंगे, खुशी, हिमांशी और रिया। इसके अलावा वो पब्लिक को शेयर इशू नहीं कर सकते, ठीक है। तो मेन तो ये हो गया। चलो कंपनी का मतलब यहाँ पे भी क्लियर हो गया, बाकी कंपनी के बारे में डिटेल में हम कह रहे हैं कि कंपनी लॉ में या एसबीसी में पढ़ेंगे। अच्छा, क्या कंपनी के नाम से कल को कोई इनकम होगी तो क्या ये INCOME TAX एप्लीकेबल होगा कंपनी पर? बिल्कुल होगा, क्योंकि यहाँ पे सेक्शन टू सबसेक्शन थर्टी वन में कंपनी का नाम भी इंक्लूड है, ठीक है।
ये
तो कंपनी को इनकम, मान लीजिए जितनी भी कंपनी है, रिलायंस कंपनी है, जो भी है मेबलिन की कंपनी, जो भी अर्न कर रही है, उन पर ये INCOME TAX एप्लीकेबल है। फोर्थ, यहाँ पे उन्होंने फर्म को भी इंक्लूड किया है। अब फर्म को मालूम है फर्म कहते किसको है? फर्म मालूम है? फर्म भैया 12th क्लास में पढ़ा होगा फर्म, ये पार्टनरशिप फर्म, पार्टनरशिप फर्म है ना, जहाँ पे दो लोग आपस में पार्टनर होते हैं, एज ए पार्टनर काम करते हैं, है ना, अकाउंट में पढ़ा होगा।
पार्टनरशिप। यस। हम्म।
तो अब कल को जो भी काम होता है वो फर्म के नाम से ही हो रहा है। फर्म को कोई भी अर्निंग हो रही है तो क्या उन पर INCOME TAX लगेगा?
हम्म।
फर्म पर बिल्कुल लगेगा, फर्म के नाम से TAX जाएगा, गवर्नमेंट उसको भी नहीं छोड़ेगी, ठीक है, तो उस पर भी INCOME TAX लगना है वो, क्योंकि वो भी पर्सन की डेफिनेशन में इंक्लूड है।
हम्म।
अच्छा, नेक्स्ट आ जाता है एसोसिएशन ऑफ पर्सन या और body of individual whether incorporated और नॉट।
हम्म। hmm.
इनकॉर्पोरेटेड का मतलब होता है, देखो इनकॉर्पोरेटेड वर्ड का मतलब है जहाँ किसी लॉ में कोई चीज बनती है, जैसे कंपनी की मैं बात करती हूँ, कंपनी को मैं जैसे मैंने कहा कि वैसे तो कंपनी के इनकॉर्पोरेशन से रिलेटेड हमने बात नहीं करी, मैंने कहा कि एसबीसी सब्जेक्ट्स में हम करेंगे।
हम्म।
जब कंपनी हम इनकॉर्पोरेट करते हैं यानी बनाते हैं तो उसके लिए हमें कुछ फॉर्मेलिटीज करनी होती है, यानी आरओसी यानी रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी में अप्लाई करना होता है कंपनी को इनकॉर्पोरेट करने के लिए।
हम्म।
तो ऐसे ही कोई एसोसिएशन बनाई, एसोसिएशन का मतलब है ग्रुप, ग्रुप हम ग्रुप बना रहे हैं कुछ लोगों का, पर्सन, पर्सन का। अब पर्सन का मतलब क्या है, ये वाले पर्सन, यानी हम ग्रुप बना रहे हैं उस पर्सन का। पर्सन का मतलब उसमें एक इंडिविजुअल भी हो सकता है, दूसरा एचओ भी हो सकता है। पर्सन के डेफिनेशन में ये सारे इंक्लूड है, ठीक है। यानी कुछ ग्रुप है, ग्रुप किसका, या तो पर्सन का, या पहले इसको समझने से पहले इसको समझ लो, body of individual. Body of individual का मतलब है ये भी क्या है, ग्रुप है। ग्रुप किसका, इंडिविजुअल्स का। इंडिविजुअल कौन से, ये वाले इंडिविजुअल, यानी इंडिविजुअल यानी जो जीते जागते इंसान है, जैसे मैं हो गई, आप हो गए और तुम हो गए, यानी खुशी, हिमांशी, रिया और मैं, हम आपस में मिलके क्या करते हैं, ग्रुप बनाते हैं, ठीक है। और उसको ना तो एज ए फर्म में रजिस्टर कराते हैं, फर्म भी नहीं हमारी, ना कोई पार्टनरशिप है, ना हम कंपनी बनाते हैं, सिर्फ एक ग्रुप एसोसिएशन हमने बनाई है। हम इंडिविजुअल मिलके कोई बिजनेस कर रहे हैं तो उसको हम बोलते हैं बॉडी ऑफ इंडिविजुअल्स। उस तो बॉडी ऑफ इंडिविजुअल जो काम कर रही है, तो क्या उसकी, उसको जो भी इनकम मिल रही है उस इनकम पर भी TAX लगेगा। INCOME TAX डिपार्टमेंट कहते हैं यहाँ पे कि हाँ उनकी इनकम पर भी उनको TAX पे करना होगा, यानी बॉडी ऑफ इंडिविजुअल, यहाँ सिर्फ इंडिविजुअल्स है। Is it clear?
Yes.
अच्छा, दूसरा यहाँ पे क्या है, एसोसिएशन ऑफ पर्सन। पर्सन में यही सब आ गए, यानी हो सकता है कि कोई फर्म है और फर्म के साथ में कोई इंडिविजुअल, भैया इंडिविजुअल भी पर्सन की कैटेगरी में आता है, फर्म भी आता है। अब इन दोनों ने क्या करा, एक ग्रुप बनाया, अपनी एक एसोसिएशन बनाई। क्या अब इस एसोसिएशन को जो इनकम हो रही है उस इनकम पर भी INCOME TAX देना होगा उन्हें? बिल्कुल देना होगा, यानी एसोसिएशन ऑफ पर्सन को भी INCOME TAX पे करना होगा। एसोसिएशन या इंडिविजुअल है उसको भी INCOME TAX देना होगा, क्योंकि वो भी पर्सन की डेफिनेशन में आए हैं।
चाहे वो उनका किसी लॉ में इनकॉर्पोरेशन हुआ है या नहीं है। तो एसोसिएशन ऑफ पर्सन और एसोसिएशन ऑफ इंडिविजुअल, जो इंडिविजुअल की एसोसिएशन होती है उसको हम बॉडी ऑफ इंडिविजुअल कहते हैं, तो इसको हम शॉर्ट में बी ओ आई बी बोलते हैं। कई बार एग्जाम में अभी आप लोगों का जो ये TAX का पेपर है ये ओ एम आर शीट में आने लगा है, उसमें जो प्रोफेशनल है, अभी जैसे अभी आप तो एग्जीक्यूटिव में हो, जो प्रोफेशनल के जो स्टूडेंट्स होते हैं उनका ये पेपर ओ एम आर शीट का नहीं होता, उनका रिटर्न में होता है, सब्जेक्टिव होता है ये। तो उनके में कई बार ये क्वेश्चन आता है कि difference, what is the difference between association of person और बॉडी ऑफ इंडिविजुअल। तो वहां पे डिफरेंस यही होता है, जो बॉडी ऑफ इंडिविजुअल है उसमें सारे सिर्फ इंडिविजुअल ही इंक्लूड होते हैं, इंडिविजुअल यानी जो जीते जागते इंसान है। और जो एसोसिएशन ऑफ पर्सन है इसमें जो ग्रुप बनता है वो पर्सन का होता है, पर्सन में वो फर्म फर्म और कंपनी भी आपस में मिलके कोई काम कर सकती है, या फर्म और इंडिविजुअल भी मिलके आपस में कोई काम कर सकती हैं, या दो कंपनी भी आपस में मिलके ग्रुप बना सकती हैं, या दो फर्म भी आपस में मिलके ग्रुप बना सकती हैं। तो ये मेन डिफरेंस होता है, ठीक है, एसोसिएशन ऑफ पर्सन में और बॉडी ऑफ इंडिविजुअल में। अब चाहे उन्होंने इनकॉर्पोरेशन अपना रजिस्टर्ड है या नहीं है, चाहे मतलब एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से ही वो अपना काम चला रहे हैं, तो उनको यदि कोई इनकम मिले तो उस इनकम पर भी उनको एक TAX देना होगा, तो उनको क्योंकि उनको पर्सन की डेफिनेशन में इंक्लूड किया गया। नेक्स्ट हमारा आता है लोकल अथॉरिटी। लोकल अथॉरिटी यानी जैसे कई बार होता है म्यूनिसिपल अथॉरिटी होती है, ये लोकल कोई भी एक अथॉरिटी हो गई, म्यूनिसिपल अथॉरिटी है जो गवर्नमेंट की तरफ से, उनको कोई यदि इनकम मिले तो उस पर भी यहाँ पर TAX देना होगा। Every artificial juridical person not falling within any of the preceding sub clauses. यहाँ पे बोला कि इन वाले क्लॉज में कोई भी ऐसा आर्टिफिशियल पर्सन जो कि इन क्लॉज में इंक्लूड नहीं है, अब यदि कोई भी ऐसा आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन है उसको कोई इनकम मिली है तो वो भी वो भी पर्सन पर्सन की डेफिनेशन में इंक्लूड होगा और उसे उस इनकम पर TAX देना होगा। मतलब कहने की एक बात है, कोई भी लगा लो, कोई भी बंदा लगा लो, चाहे वो इंडिविजुअल हो, चाहे फर्म हो, चाहे कंपनी हो, एसोसिएशन ऑफ पर्सन हो, या बॉडी ऑफ इंडिविजुअल हो, या लोकल अथॉरिटी हो, यदि किसी को भी कोई इनकम मिल रही है तो उस इनकम पर उसको TAX देना ही देना है, ठीक है। यहाँ पे गवर्नमेंट किसी को नहीं छोड़ेगी, भैया इनकम तुम अर्न कर रहे हो तो आपको तो उस इनकम पर TAX देना ही देना है। यहाँ तक कोई कंफ्यूजन या कोई भी डाउट है तो बताओ, पूछो।
मैम जैसे स्कूल हॉस्पिटल आएंगे तो ये किस में आएंगे?
आ, देखो स्कूल्स जो हॉस्पिटल्स होते हैं, स्कूल ये सब आते हैं इसमें आर्टिफिशियल, आर्टिफिशियल पर्सन में या लोकल अथॉरिटी में आएँगे वाले। वैसे तो लोकल अथॉरिटी में आते हैं यहाँ पे तुम्हारे जो, ये जो एमसीडी, ये होता है ना म्यूनिसिपल का कॉर्पोरेशन, स्कूल और जितनी भी यूनिवर्सिटी हैं। हालाँकि यदि गवर्नमेंट रन है, गवर्नमेंट रन तो नहीं कह रहे हम, आप बात कर रहे हो आप तो ये प्राइवेट इंस्टीट्यूशन की बात कर रहे हो, इंस्टीट्यूट प्राइवेट हो गए ना ये तो। भैया जो गवर्नमेंट है गवर्नमेंट की तो माफ है, जो प्राइवेट यदि कोई स्कूल चला रहा है, अब देखो यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है, जो स्कूल चला रहा है प्राइवेट पर्सन वो क्या, किसी ना किसी नाम से तो चला रहा है।
Yes ma'am.
मान लीजिए सपोज करो सनराइज पब्लिक स्कूल के नाम से चला रहा है, भाई स्कूल तो इसी नाम से होंगे, सनराइज कह लो या वो उसमें, तो उनको हम आर्टिफिशियल, आर्टिफिशियल पर्सन बोलेंगे, वो आर्टिफिशियल पर्सन की डेफिनेशन में आएगा ये, इसमें एसोसिएशन ऑफ पर्सन में, क्योंकि वो आपस में उन्होंने ग्रुप बनाया हुआ है। हो सकता है एक अलग अकेले पर्सन ने ही स्कूल खोला है तो वो एसोसिएशन ऑफ पर्सन में आएगा, उसने मिलके, या बॉडी ऑफ इंडिविजुअल में, वेदर इंकॉर्पोरेटेड और नॉट, ठीक है। स्कूल या ये, ये जो प्राइवेट है वो इस, इस, इस में आएँगे, एसोसिएशन ऑफ पर्सन और बॉडी ऑफ इंडिविजुअल में। समझ में आया? Is it clear?
Yes ma'am.
अच्छा, एक चीज यहाँ तो कोई डाउट है या नहीं? यहाँ से आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन, इसका मतलब क्या है?
Yes
आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन, जुडिशियल का नाम, जुडिशियल का मतलब पता है? जुडिशियल कहते हैं किसको? जुडिशियल देखो,
ma'am, I think joint
sorry
joint person.
नहीं, कोर्ट का नाम सुना है? कोर्ट का
Yes ma'am.
सुना है? क्या होता है कोर्ट?
Yes ma'am.
कोर्ट का मतलब क्या होता है भैया? जेल जोड़ी की मूवी देखी होगी, कोर्ट में जहाँ केस सुने जाते हैं ना, कोर्ट में जहाँ केस सुने जाते हैं, भाई दो लोगों के बीच में डिस्प्यूट हुआ है और वो डिस्प्यूट कोर्ट में सुना जा रहा है, उसी को बोलता है।
Yes
कोर्ट देखी है तुम लोगों ने?
yes
कोर्ट देखी है?
yes ma'am.
Court देखी है?
Yes ma'am.
चलो, गए हो कभी कोर्ट में?
हाँ मैम, हमारे कॉलेज में है।
कॉलेज में है कोर्ट? वैसे तो पुराने जमाने के लोग कहते हैं भगवान कभी भी किसी को कोर्ट में ना भेजे और डॉक्टर के पास ना भेजे, ना एक कहावत है ना कि लॉयर से पंगा ना पड़े और डॉक्टर से पंगा ना पड़े। लेकिन कल को जब फ्यूचर में तुम एज ए कंपनी सेक्रेटरी काम करोगे तो तुम्हारा ही अर्निंग का साधन ही यही होगा। तुम्हारे जो तुम्हें जो जाना होगा वो एनसीएलटी वगैरह में जाना होगा, वहाँ पे तुम एज ए लॉयर मतलब एज ए एडवोकेट ही मतलब तुम्हें केस लड़ना होगा, ये सब तुम्हारा काम ही होगा, ये तुम्हारा अर्निंग का ही साधन होगा। चलो इसकी बात करते हैं आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन के। कोर्ट में जब तुम जाते हो कोर्ट में दो लोगों के बीच में डिस्प्यूट हो रहा है। हम कह रहे हैं कि ये एक आ, है दो पर्सन है एक्स एंड वाई ये दोनों के बीच में डिस्प्यूट हो गया दोनों कहाँ गए? कोर्ट में गए। अब कोर्ट में आपको पता ही है डेट पर डेट डेट पर डेट है ना? वो सनी देओल का वो है ना कि वो डेट पर डेट डेट पर डेट दस साल निकल गए इनका केस नहीं सॉल्व हो रहा है दोनों का। अब दोनों ने सोचा कि भैया क्यों ना एक उस वाले केस में क्या होता है, एक आर्बिट्रेशन होता है आर्बिट्रेशन वो सब जी आई में हम पढ़ेंगे। आर्बिट्रेशन इस वर्ड का मतलब होता है कि जब दो लोग, जिन दोनों लोगों का जब कोर्ट में केस चल रहा होता है मतलब सुनवाई नहीं हो रही, बस डेट पर डेट डेट पर डेट चल रही है, उनको लग रहा है कि ये केस तो हमारा, हमारे बेटे, बच्चे पोते हो जाएँगे, तब जाके सुनवाई होगी, और इनको चाहिए अभी डिसीज़न। कोर्ट में जाके देखो तो बहुत फाइलें होती हैं।
हम्म।
तो ये यहाँ पर दोनों पर्सन रिक्वेस्ट करेंगे कोर्ट में कि हमारा जो केस है ना, वो आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन को रेफर कर दिया जाए आर्बिट्रेशन के लिए आर्बिट्रेशन के लिए।
यस। हम्म।
तो कोर्ट क्या करती है, एक आर्टिफिशियल मतलब एक जैसे यहाँ पे जो कोर्ट है, जब ये दोनों रिक्वेस्ट करेंगे तो दोनों की रिक्वेस्ट पर कोर्ट एक आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन एक बॉडी तैयार करती है, यानी कुछ जजेस होते हैं, वो जजेस मिलके एक बेंच होती है।
हम्म। हम्म।
बेंच का मतलब यहाँ पे दो या दो तीन जजेस ऐसे होते हैं, फिर वो क्या करते हैं, या फिर कोई प्रोफेशनल भी हो सकते हैं, ज़रूरी नहीं वो जज हो, प्रोफेशनल जिनको की नॉलेज हो।
हम्म। हम्म।
तो कोर्ट उन प्रोफेशनल को कहेगा कि उनको कहेगा कि आप एज ए जज का काम करोगे। मतलब देखो इन दोनों का जो केस है वो कौन सुनेंगे, जज सुनेंगे, जिन्होंने कि बल जज का पेपर दिया है वो है, लेकिन इनको टाइम नहीं है भाई, बहुत फाइल है, अब इनको चाहिए अपना केस जल्दी सॉल्यूशन।
हम्म।
तो फिर यहाँ पर जब ये रिक्वेस्ट डालेंगे कोर्ट में, तो कोर्ट इनका जो केस है वो रेफर कर देगी आर्बिट्रेशन के लिए। एक जुडिशियल आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन होता है, यानी उसमें प्रोफेशनल जो होते हैं, प्रोफेशनल का मतलब अच्छे पढ़े लिखे एडवोकेट्स वगैरह ही लोग होते हैं वो, या कोई भी कंपनी सेक्रेटरी या जिनको लॉ की उसके फील्ड की नॉलेज है, उन प्रोफेशनल को अपॉइंट करेगी, एक बॉडी बनाएगी, मतलब एक बेंच बनाएगी, कुछ पर, कुछ प्रोफेशन मिलके आर्टिफिशियल वो बन गई, तो उसी को बोलते हैं आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन।
हम्म।
अब जो ये आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन बनी है, अब ये फ्री में तो क्या अपना डिसीजन नहीं सुनेंगे, इनका केस सुनेंगे, डिसीजन सुनाएँगे, तो उसके बदले में ये अपनी फीस लेते हैं, फीस लेंगे भैया एज ए प्रोफेशनल ये एज ए जज का काम कर रहे हैं, अब इनको भी तुरंत डिसीजन चाहिए, ठीक है।
हम्म। हम्म।
तो जो इनकी फीस है, इस इनकम पर भी क्या TAX लगेगा? बिल्कुल लगेगा, क्योंकि ये वाली बॉडी भी किसमें आई है, पर्सन की डेफिनेशन में इंक्लूडेड है। तो every artificial judicial person not falling within any of the preceding sub clause. Sub clause का मतलब है प्रीसीडिंग, यानी इससे पहले हमने जितनी भी ये सब क्लॉज पढ़ी हैं, देखो ये जो सब क्लॉज का मतलब मैं आपको समझा देती हूँ, ये जो अभी हमने पढ़ा ये सेक्शन टू है, इसको मैं बोलूंगी सेक्शन थर्टी वन को बोलूंगी सब सेक्शन, Sub section section two sub section thirty one और ये फ़र्स्ट क्लोज यानी जो इंडिविजुअल वर्ड है पर्सन की डेफिनेशन में इंक्लूड है section two sub section thirty one clause one में। एच यू एफ़ है क्लोज टू में section two subsection thirty one clause two section two subsection thirty one clause three में कंपनी इंक्लूड है। तो यानी इससे प्रीसीडिंग इससे पहले वाली जितनी भी प्रीसीडिंग सब क्लोज में यदि कोई भी ऐसा आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन नहीं फॉल कर रही है तो वो वाली आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन क्योंकि अभी हमने देखो यहाँ पे कोई आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन नहीं है। एक और चीज़ मैं एक और चीज़ मैं आपको समझा देती हूँ। यहीं पे मान लिया दो हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली है, इनका कोई डिस्प्यूट हो जाता है, ठीक है?
हम्म।
आपस में मतलब एक जुडिशियल पर्सन ये आर्टिफिशियल सॉरी एच है। एक दो एच एफ़ एम का या दो एच यू एफ़ है और कंपनी का आपस में कोई डिस्प्यूट हो जाता है। अब ये दोनों सोचते हैं कि हमें कोर्ट में नहीं जाना है, हमें कोर्ट में नहीं जाना है, हमें पता है कि कोर्ट में हमारा केस कई सालों तक जाएगा। तो ये कुछ दोनों ही आपस में म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से कुछ लोगों के पास जाते हैं, यानी जो कि है खुशी और हिमांशी।
यस।
इन दोनों का अपॉइंट करते हैं कि भैया खुशी और हिमांशी, मैम आप ना हमारा ना केस समझो और हमें ना एज ए हम कोर्ट में नहीं जाना चाहते और आप ना हमें आ, हमारा केस सुन लो और हमें डिसीज़न दे दो। आप as a company secretary professional हो, आप कहोगे भैया हमारे पास इतना टाइम नहीं है, हमें हमारी फ़ीस दे दो और हम आपको केस सुन आपका डिसीज़न दे देंगे, ठीक है। अब आप उसके लिए इनसे क्या ले रहे हो, फ़ीस ले रहे हो, फ़ीस ले रहे हो। किस वजह से फ़ीस ले रहे हो? As a artificial judicial person के नाम से, ठीक है, क्योंकि फ़ीस ले रहे हो इसलिए।
यस।
तो ये जो फ़ीस है अब आपने इस उसमें की है, इस फॉर्म में ली है, तो क्या ये वाली फ़ीस भी आप इस पर भी INCOME TAX एप्लीकेबल होगा? बिल्कुल होगा। यहाँ तक क्लियर हो गया नहीं? यानी कोई भी आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन है, कोई भी है, चाहे वो कोर्ट ने अपॉइंट किया है, चाहे वो पर्सनली कोई भी है, यदि उस पर वो भी कोई इनकम मिल रही है तो वो उस पर भी INCOME TAX लगना है।
Yes ma'am.
Is it clear?
Yes.
कोई भी कंफ्यूजन है तो बताओ यहाँ तक।
मैम जो
हाँ
इवेंट ऑर्गेनाइजर
हाँ, इवेंट ऑर्गेनाइज,
होते हैं INCOME TAX पे करना पड़ता है।
बिल्कुल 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 इवेंट ऑर्गेनाइजेशन है। आजकल जितने इवेंट होते हैं आजकल, वैसे कोरोना की वजह से तो सब कुछ बंद ही हो रहा था तीन दो तीन सालों से।
यस।
भैया अब।